सो गाइस आज हम शेयर कर रहे हैं बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही टेस्टी नाश्ते की रेसिपी जिसे हम सिर्फ़ एक कप गेहूँ के आटे के साथ बनाएँगे और बनाने में भी बहुत ही आसान है। तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक बाउल लिया है। इसमें हम डालेंगे लगभग एक कप के करीब गेहूँ का आटा। गेहूँ का आटा ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे लगभग एक चम्मच के करीब ऑयल। ऑयल ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे लगभग आधे चम्मच के करीब नमक। नमक ऐड करने के बाद हम मैशलर की हेल्प से इन सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इन सारी चीज़ों को एकदम अच्छी तरीके से मिला लिया है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड कर कर इसका बैटर बनाकर रेडी करेंगे। सो गाइस वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसका बैटर बनाकर रेडी कर लिया है। बिल्कुल इसी तरह से हमें इसका बैटर बनाकर रेडी करना है। सबसे पहले गैस पर मैंने एक पैन रखा है, इसमें हम डालेंगे लगभग एक चम्मच के करीब जीरा। जीरा ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे लगभग एक चम्मच के करीब सौंफ। सौंफ ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे लगभग एक चम्मच के करीब धनिया। धनिया ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो लाल मिर्च। अब हम इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिला लेंगे। हमें इसे हल्का सा रोस्ट करना है। तो आप देख सकते हैं कुछ ही देर में ये एकदम अच्छी तरीके से रोस्ट हो चुका है। अब हम लेंगे एक साफ सुथरा मिक्सी का जार और इसमें है सारा मिश्रण डाल लेंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को दरदरा पीस लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसे एकदम अच्छी तरीके से पीस लिया है। बिल्कुल इसी तरह से हमें इसे पीसना है। तो यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को उबाल कर इसके ऊपर का छिलका निकाल कर इसे एकदम अच्छे से कद्दूकस करके लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे लगभग आधे चम्मच के करीब नमक। नमक आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया। हरी धनिया ऐड करने के बाद हमने जो ग्राइंड करके मसाले रखे थे, अब हम वो इसमें डाल देंगे। अब हम इन सारी चीज़ों को एक बार हाथों से एकदम अच्छे से मिला लेंगे। सो गाइस वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इन सारी चीज़ों को एकदम अच्छे से मिला लिया है। बिल्कुल इसी तरह से हमें इसे मिलाना है। तो साइड में मैंने पहले से ही गैस पर एक पैन रखा था और पैन भी एकदम हल्का सा गर्म हो चुका है। अब हम ब्रश की हेल्प से इसे ऑयल लगा लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने पैन की हर तरफ ऑयल लगा लिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे लगभग दो चम्मच के करीब बैटर।
बैटर ऐड करने के बाद हम गैस की फ्लेम मीडियम पर रखेंगे और पैन को इस तरह से घुमा लेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसे एकदम अच्छे से सेट कर लिया है। अब हम पैन को कवर करेंगे और पाँच से छः मिनट सेकेंड के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देंगे। तो लगभग पाँच से छः सेकेंड भी हो चुके आप देख सकते हैं एक साइड से एकदम ड्राई हो चुका है। अब हमने जो मसाला वाले आलू का बैटर बनाकर रेडी किया था, अब हम वो इसमें डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसके ऊपर सारा मसाला डाल दिया है। आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग मसाला कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने मसाला एकदम अच्छी तरीके से सेट कर लिया है, आप देख सकते हैं। और इसे मैंने प्रेस करके सेट किया है। अब हमने जो बैटर बना कर रखा था, अब हम वो इसके ऊपर अच्छे से डाल देंगे। हमें इसे एकदम अच्छे से कवर करना है। तो आप देख सकते हैं लगभग यहाँ पर मैंने दो चम्मच के करीब बैटर डाला है। अब हम पैन को वापस तीन से चार मिनट के लिए कवर करेंगे। तो लगभग तीन से चार मिनट भी हो चुके। अब हम इसका ढक्कन हटाएंगे। तो आप देख सकते हैं ये एकदम अच्छे से सेट हो चुका है। अब हम चम्मच की हेल्प से इसके किनारों पर ऑयल छोड़ेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसके किनारे की हर तरफ ऑयल फैला लिया है। अब हम इसकी साइड चेंज करेंगे। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसकी साइड चेंज कर दी है। तो आप देख सकते हैं इसे कलर कितना बेहतरीन आया है। तो इसी तरह से हम दूसरी साइड भी इसे अच्छे से फ्राई करेंगे। तो कुछ ही देर में आप देख सकते हैं ये दोनों साइड से एकदम अच्छे से फ्राई हो चुका है और इसे कलर भी कितना बेहतरीन आया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा सुपर टेस्टी आलू का पराठा बनकर रेडी हो चुका है और ये कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। सो गाइस, अगर आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो के नीचे लाइक बटन पर क्लिक करें और साथ ही रेसिपी क्रिएशन हिंदी को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching my video.